नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए है। आपका एक मुख्य सवाल भी है, उस पर भी आऊँगा। संपत्ति को लेके है, अचल संपत्ति जो होती है उसको लेके कुछ चीज़ें जो है जिसको कहते हैं ना कन्फ्यूजन, उलझ गई है, उसके बारे में भी देखेंगे। लेकिन जब हम हथेली में नज़र डाल रहे हैं तो जो आपकी ये मस्तिष्क की लकीर है और जो आपकी ये जीवन की लकीर है, इस पे हमारी नज़र जा रही है, जहाँ से इनका उद्गम हो रहा है, यानी जहाँ से ये प्रारंभ हो रही है, शुरू हो रही है, वहाँ पे आप देखें तो एक गैप दिखाई दे रहा है। अक्सर बहुत ज़्यादा हाथों में ये गैप नहीं होता है, कुछ हाथों में होता है, और जितना यह छोटा गैप होता है उतना जीवन में जो है फ़ायदा मिलता है। गैप होना बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन बड़ा गैप होना ठीक नहीं माना जाता है। फिलहाल ये आपके व्यक्तित्व को बता रहा है यहाँ पे कि एक स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति हैं आप, अपने मन के मालिक हैं, स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको अच्छा लगता है, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप काम नहीं कर सकते हैं और किसी की बहुत ज़्यादा सुनने वाले नहीं हैं। खुद के निर्णयों पे चलना आपको अच्छा लगता है, यही आप करते भी हैं। और थोड़ा चीज़ों के प्रति जिद्दीपना भी आपके अंदर हमेशा सा रहा है और ये ताउम्र रहेगा। लेकिन मैनेजमेंट की जो क्षमता है वो आपके अंदर ज़बरदस्त है। पुराने ढर्रे पे चलना, घिसी पिटी चीज़ों के साथ आगे बढ़ना आपको बहुत अच्छा नहीं लगता है। नए आइडियाज़ के साथ आगे बढ़ना, नई टेक्नोलॉजी के साथ कदम से कदम मिलाना आपको अच्छा लगता है और एक रिस्पॉन्सिबल व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है। रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना आप छोटी उम्र से ही जानते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज देखेगा, मंगल का जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है। और मंगल क्या होता है? पराक्रम होता है। आपके अंदर का जो आत्मविश्वास है, जिसको हम कहते हैं कॉन्फिडेंस, तो ये लेवल जबरदस्त बढ़ा हुआ है। आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो जबरदस्त है, पराक्रम बहुत अच्छा है। किसके कारण? मंगल के कारण। मंगल आपका स्ट्रोंग है और स्वतंत्र विचारधारा है, जिसके कारण आप जो निर्णय लेते हैं उसमें बहुत ज़्यादा देर नहीं लगाते हैं।
त्वरित निर्णय लेने की शक्ति आपके अंदर है और उस वजह से कई बार आपको पछताना पड़ता है अपने निर्णयों के कारण। तो थोड़ा सा जो है चीज़ों का एनालिसिस करके, चीज़ों को परख करके, चीज़ों का विश्लेषण करके और तब आप अगर बड़े निर्णय लें तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये तो हुआ आपके व्यक्तित्व के बारे में इन दो रेखाओं के बीच का गैप। रेखाओं के बारे में अभी बताऊँगा मैं। अब एक लकीर और है, मुख्य लकीर, वो भी आपके बारे में बहुत कुछ कह रही है, पहले उस पे भी चलते हैं। यहाँ पे देखिएगा, ये वाली जो लकीर होती है इसको कहते हैं हम हृदय की लकीर। आपकी भावनाओं को बताती है, आपके इमोशन को बताती है, आपके रिश्तों को बताती है। रिश्तों के प्रति आप कितना जो है डीपली है, अपना रुझान क्या है, आपके अंदर मैनेज करने की क्षमता क्या है, इस चीज़ को बताती है। अब यहाँ पे ये लकीर यहीं से शुरू होती है, सबकी हृदय की लकीर। जो भी मनुष्य जाति का व्यक्ति होगा उसकी हृदय की लकीर ये वाली यहीं से शुरू होती है, लेकिन अलग-अलग जाती है। किसी की बीच में टूटी रहती है, किसी में तिल रहता है, कोई डबल जाती है, वो अलग-अलग है, लेकिन यहीं से शुरू होती है। आपकी भी यहीं से शुरू हुई, लेकिन ये किसी पर्वत पे नहीं जा रही है। आप ध्यान से देखें ये कहाँ पे जा रही है। आपकी जो ये इंडेक्स की फिंगर है, जिसको हम तर्जनी कहते हैं, उसके नीचे का जो ये भाग है, जुपिटर का माउंट, आचार्य बृहस्पति जी जो देवताओं के गुरु हैं, उसमें नहीं पहुँच रही, उसके बीच में जा रही है। और जो ये मिडिल फिंगर है जिसको हम मध्यमा कहते हैं, और उसके नीचे का भाग शनि का पर्वत, भाग्य स्थान, इन दोनों के बीच में जा रही है। अब नेचुरल सी बात है, जब इन दोनों के बीच में जा रही है तो प्रभाव किसका पड़ रहा है? देवगुरु बृहस्पति का और कर्म को देखने वाला शनि का, दोनों का बलाबल आ रहा है, दोनों का प्रभाव पड़ रहा है। अब जब दोनों का प्रभाव पड़ता है तो ये बताता है आपके जीवन काल के बारे में। ये बता रहा है कि आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हैं, आपकी महत्वाकांक्षा बहुत अच्छी है और आपकी सोच भी हमेशा जो है सकारात्मक रही है और सकारात्मक बनी हुई है। आगे बढ़ने की सोच, बहुत आगे बढ़ने की सोच आपकी है। अब देखिएगा इसमें देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण आपकी जो इच्छा है एक सर्वश्रेष्ठतम स्तर तक पहुँचने की हो रही है।
अब इसमें शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए इस समय आपको लगने बैठ गया है कि चाहे कोई जुगाड़ लगाना पड़े, चाहे मेहनत को बढ़ाना पड़े, एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो आप करने को तैयार हैं और करेंगे भी। ये लकीर बता रही है आपकी, ठीक है। अब एक दो चीजें और देखते हैं, फिर आपके क्वेश्चन पे आते हैं, फिर हथेली का विश्लेषण पे आते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका जो है बाहरी मंगल है, जिसको हम कहते हैं उच्च मंगल। उच्च मंगल को हम देखते हैं, यहां से देखेंगे अब ध्यान से, एक लकीर इस तरह से जा रही है सूर्य के पर्वत पे, और एक लकीर यहां से जाके उदयमान स्थिति में आ रही है। दोनों लकीर पहुंचेंगी, फायदा ज्यादा होगा, और एक लकीर यहां से आ रही है। अब ये ऊर्ध्व मंगल से जा रही है, उच्च मंगल से जा रही है। एक तो अगर ये रेखा होती है, इसको कुबेर रेखा या पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं, दो ही नाम हैं इसके। ज्यादातर लोग इसे पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं और वैसे इसे कुबेर रेखा भी कहते हैं, ठीक है ना। ये रेखा बताती है कि व्यक्ति जो है अपने जन्म स्थान से दूर तरक्की करेगा। दूसरी बात, व्यक्ति को विदेशों से भी धन मिलेगा, तो नेचुरल रूप से मिल रहा है, अपने देश से बाहर आप हैं और आपको वहीं से जो है धन मिल रहा है। तीसरी ये चीज बताती है कि जैसे जैसे ये प्रगाढ़ होगी, जैसे जैसे ये स्पष्ट दिखाई देगी, अभी थोड़ा कमजोर है, पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है, जैसे जैसे स्पष्ट दिखाई देगी और सूर्य का पर्वत बलिष्ठ अवस्था में आएगा, अभी ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है तो नेगेटिव प्रभाव दे रहा है, तो क्या होगा कि कहीं ना कहीं आप अपने क्षेत्र में दबदबा रखने वाले व्यक्ति बन जाएंगे। थोड़ा सा हाइपर वाला व्यक्ति, जो कहते हैं ना हल्का क्रोधी स्वभाव वाला, अपना मत वाला, अपने आगे किसी की बहुत ज्यादा नहीं सुनने वाला, आपने जो कह दिया उससे मानना ही होगा, इस प्रकार का व्यक्तित्व, स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व आपका पूरी तरह से जन्म लेने वाला है। और जब ये व्यक्तित्व जन्म लेगा तो चीजें बहुत ज्यादा सुधर जाएंगी, ठीक। अब ये कब बता रहा है चीजों को सुधरने का जो समय एक्चुअल बता रहा है, ये ये बता रहा है आपका छियासठवें वर्ष में, सिक्सटी सिक्स ईयर में, ठीक है ना। अब ये कह रहा है संगठन के निर्माण करने वाला व्यक्ति है, माने ऐसा व्यक्तित्व है आपका कि आप लीडरशिप की क्वालिटी को गेन कर सकते हैं, संगठन निर्माण करने वाला व्यक्तित्व आपका है। अब ये यहीं पे नहीं रुका, बल्कि आपके सूर्य के पर्वत पे क्या है, दो लकीरें हैं।
स्पष्ट दो रेखाएँ हैं, निश्चित ही इन्होंने अपना फल दिया है। ऐसे व्यक्ति को जीवन काल में यश मिलता है, निश्चित ही आपको यशस्वी हो आप, यश मिला है। पुत्र मिलता है, मानी चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो, पुत्र का सुख ऐसे लोगों को मिलता है, आपको मिला है। ये रेखा जहाँ तक बता रही है। दूसरा, कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से भी व्यक्ति ठीक ठाक रहता है और दोनों रेखाएँ स्पष्ट हो, मंगल की रेखा भी स्पष्ट हो और सूर्य का पर्वत भी उच्च हो तो विपुल संपत्ति प्राप्ति होती है ऐसे लोगों को। निश्चित ही आगे जबरदस्त फल देगा ये। ठीक, अब देखिएगा वर्तमान में क्या है, इसको थोड़ा समझते हैं किसकी वजह से थोड़ा उलझन है। दो चीजें हैं, दो तीन चीजें, उनको समझते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये जो इंडेक्स की फिंगर है, इसके नीचे वाला जो ये भाग है, ये है बृहस्पति का पर्वत। ठीक है, ये देवगुरु बृहस्पति हैं। हमारी हथेली में बैठने वाले ये प्रथम आचार्य हैं। दो आचार्य बैठते हैं, दैत्य गुरु शुक्राचार्य जी और देवगुरु बृहस्पति जी। तो ये बृहस्पति जी हैं, ठीक है ना। अब कुंडली में क्या होता है, भावों में बैठते हैं, ये एक निश्चित डिग्री में बैठते हैं, उसके अनुसार फल देते हैं। लेकिन हथेली में इसका उभार है, इसकी रंगत है, इसमें बनने वाले चिन्ह है, इसके अनुसार फल देता है। यहाँ पे ध्यान से देखें तो ये शनि की तरफ भागता हुआ दिखाई दे रहा है। तो क्या हो रहा, ये बता रहा है थोड़ा सा आपको सामंजस्य रख के चलना है, क्योंकि परिवार को लेके कुछ चिंताएँ आपके मन के अंदर उत्पन्न हो सकती है, जो ढाई वर्षों तक जो है अपना प्रभाव रख सकती है, या प्रवाह परिवार को लेके कुछ समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। संभावना को बता रहा है, जरूरी नहीं है, लेकिन एक हद तक जो है या तो चिंताएँ रह सकती हैं या पारिवारिक समस्याएँ जन्म ले सकती है या चल रही है, इस प्रकार की चीजों को ये बता रहा है। दूसरी बात देखिएगा, यहाँ पे ये साधारण अवस्था में बैठ गए हैं, पुष्ट नहीं है, शुक्र पुष्ट है, ठीक है ना, लेकिन ये साधारण अवस्था में बैठ गए हैं वर्तमान समय में। अब गुरु हैं, इनसे बड़ा तो कोई ग्रह नहीं है। आज जुपिटर माउंट से बड़ा, जुपिटर जो ग्रह है उससे बड़ा कोई ग्रह, कोई प्लेनेट नहीं है। तो ये साधारण अवस्था में वर्तमान में बैठे हुए हैं। आपके अंदर भी ये साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए यहाँ पे वर्तमान में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन यहाँ पे देखिएगा, नेचुरल जो इनका स्वभाव है उसके कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा आपका।
आपके अंदर दयालुता है, आपके अंदर परोपकार की भावना है, मानी दूसरों के प्रति उपकार करना, मदद करने की भावना। आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा आपका। यश की प्राप्ति के लिए मन में ज्यादा झुकाव बन जाएगा। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व भी आपका रहेगा। एक चीज समझ लीजिएगा, ये जो बृहस्पति जी हैं, चाहे आपकी कुंडली में हो या जन्म पत्री में हो या हस्तरेखा में हो, ठीक है ना, सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है। क्योंकि हमारे जो पौराणिक शास्त्र हैं सनातन धर्म के और हमारा जो ज्योतिष विज्ञान है, इसमें इनको कई चीजों का जो है कारक माना गया है, जो हमारे जीवन में सबसे ज्यादा शुभ या बहुत जरूरी हो। ऐसी स्थिति में जब ये इस प्रकार से रहते हैं, आपके अंदर कितना भी ज्ञान हो, कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, उसके लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए। और संपत्ति, चाहे पैतृक संपत्ति हो या अन्य संपत्ति हो, या तो वो विवाद में फंस जाती है, या तो अगर विवाद में न फंसी हो तो उसमें कहीं ना कहीं जो है वो फायदा नहीं मिल पाता है जिसके लिए आपने जो है बहुत आकांक्षाएँ रखी हैं। और जब तक बृहस्पति इस प्रकार से है, सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा हो, तब तक उस उलझन में व्यक्ति बना रहता है और कहीं ना कहीं उसमें नुकसान खाता है। तो आपको क्या करना है, बृहस्पति को स्ट्रांग करना है, सूर्य को ठीक करना है। कैसे करना है ये उपाय मैं ऑडियो के माध्यम से और लिख करके आपके व्हाट्सएप नंबर पे दे रहा हूं, आप करने की कोशिश करें। निश्चित ही जो है पहले तो ये 18 महीने में, नहीं तो 2 साल के अंदर अंदर निश्चित रूप से आप उस समस्या से बाहर आ जाएँगे और आपको जो है पूरा फायदा होगा जो आपने सोचा है, ठीक है ना। अब ये इस प्रकार से साधारण होते हैं ना, तो धन के मामले में भी कहीं ना कहीं जिस प्रकार से फ्लो आता है ना, उस प्रकार से धन रुक जाता है आना, उसके मामले में भी संघर्ष हल्का आने बैठ जाता है, ठीक है ना। और जो सभी प्रकार के सुख हैं जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, बृहस्पति के नॉर्मल होने से वो सुख भी जो है नॉर्मल स्थिति में आता है, पूर्ण सुख नहीं मिल पाता है। वैवाहिक स्थिति या संतान की स्थिति, उनको लेके भी कहीं ना कहीं जो है चिंताएँ आ जाती हैं। तो आपका बृहस्पति क्या है, बहुत नॉर्मल है।
तो थोड़ा सा आपको बृहस्पति की तरफ ध्यान देना है। दूसरी बात, ये आपकी जो है रिंग फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है ये है सूर्य का पर्वत, ऊर्जा प्रोवाइड करता है जो आपके शरीर के अंदर, प्राण इसको कहा जाता है सूर्य को। यहाँ पे देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा डाउन स्थिति में है, मानी पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है। ये स्पष्ट बता रहा है वर्तमान में जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं वो पूरी तरह से सफलता की स्थिति में नहीं पहुंच पा रहे हैं। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका वास्तविक श्रेय और वास्तविक क्रेडिट आपको उस प्रकार से नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर योग्यता है, जो आपके अंदर क्वालिटियां हैं, वो उस तरह से उभर नहीं रही हैं, निखर करके नहीं आ पा रही हैं। एक सहजता से, एक सरलता से जो रास्ता मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा है। क्यों नहीं मिल पा रहा है? आपका सूर्य पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है। और इसका कारण क्या है? इसका कारण है हमारा रूटीन। इसका कारण है हमारे शरीर में जो सात चक्र हैं वो सूर्य के सातों चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं शारीरिक स्वास्थ्य, जीवन की वास्तविक खुशहाली, जीवन का उत्साह, जीवन की ऊर्जा, इन चीज़ों की कहीं ना कहीं चिंता करनी पड़ रही है। क्या करना चाहिए सब चीज़ों को ठीक करने के लिए? देखिएगा, सूर्य को मजबूत करना है और इसके लिए एक दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य की उपासना निश्चित तौर पे करनी पड़ती है। मैं आपको दे रहा हूं, आप इसको करिएगा। थोड़ा जो है हल्का लंबा करना पड़ेगा, देर तक करना पड़ेगा, लेकिन ज़बरदस्त फायदा होगा। धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और इसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। अब चलते हैं थोड़ा आगे। अब यहाँ पे देखिएगा, एक दो चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका जो ये अंगूठा है उसका पहला पोरवा काफ़ी छोटा है दूसरे पोरवे के मुताबिक। दूसरा पोरवा पहले पोरवे से बहुत अधिक लंबा है। थोड़ा लंबा हो तो चलता है, लेकिन बहुत अधिक लंबा है। और जब ये बहुत अधिक लंबा होता है तो व्यक्ति अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में करते हैं।
कहीं आपने धन लगाना था और किसी ने कहा लगा दिया, निर्णयों के कारण ऐसे लोगों का नुकसान होता है। क्या करना है आपने? जल्दबाजी में फैसला नहीं करना है, बड़ा सोच समझकर आपको निर्णय लेना है, ठीक है ना। तो इस चीज का आपको चीजों को करना है। दूसरी बात देखिएगा, आपकी करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकल करके और सीधा यहाँ पे आ रही है और रुक रही है, फिर आगे से आके सीधा जा रही है, और ये जहाँ पे टूट रही है ना, तो ये बीच में कहीं ना कहीं, चाहे धन के मामले में हो चाहे करियर के मामले में हो, कहीं ना कहीं जो है बीच में दो चार सालों के लिए गड़बड़, थोड़ा सा उतार चढ़ाव ज्यादा रहा होगा, आगे ठीक चलने वाला है, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है, ठीक है ना। तो क्या करना है इसके लिए? दिव्य योग ध्यान क्रिया, चीजों को ठीक करने के लिए, सारे ग्रहों को अच्छे करने के लिए, समस्याएँ जो जीवन में है उनको शांत करने के लिए, और सुख समृद्धि को पाने के लिए और उलझनों को खत्म करने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया करना। आप इसी से बाहर निकल जाएँगे। और ये तो इसके आगे बहुत छोटी जो है समस्या है, जितनी बड़ी आपको समस्या लग रही है उतनी बड़ी है नहीं है। हाथों में कुछ ग्रह नक्षत्र जो है अनबैलेंस हो गए हैं, जिसकी वजह से ये चीजें हैं बहुत जल्दी निकल आएँगे, लेकिन ये आपके ऊपर निर्भर करेगा आप उपायों को, क्रियाओं को किस प्रकार से कर रहे हैं। मैं वैदिक दिव्य योग ध्यान क्रिया आपको दे रहा हूं और वैदिक दिव्य सूर्य क्रिया आपको दे रहा हूं, इसको प्रॉस्पर तरीके से करेंगे, निश्चित ही फायदा होगा। अब यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, ये आपकी जो है रिंग फिंगर है, ये मिडिल फिंगर है, ये हल्की झुकी हुई है रिंग फिंगर की तरफ। बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलेगी, लेकिन सफलता जरूर मिलेगी। इसके नीचे का भाग शनि का पर्वत है, यहाँ पे उभरा हुआ है, बेवजह की चिंताएँ देता हुआ दिखाई दे रहा है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर रहा है जिसके कारण तनाव की स्थिति बनी हुई है। सुबह उठने में भी बहुत ज़्यादा आलस्य आ सकता है, परेशानी थोड़ा महसूस हो सकती है, सुबह जल्दी नहीं उठ पाएँगे, इस बात की और ये आपको ले जा रहा है, लेकिन गंभीर किस्म का व्यक्तित्व भी बना रहेगा, इस और भी इशारा कर रहा है। अब चलते हैं, आपकी पूरी रेखाएँ ग्रह वगैरह स्पष्ट तौर पे देखा, देखते हैं। देखेगा, पहली स्पष्ट केतु पर्वत की रेखा है। इस रेखा को हम कहते हैं स्वास्थ्य की रेखा। ये आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके आरोग्य के बारे में और तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। यहाँ पे देखेंगे तो स्पष्ट है, सुंदर है। मानी जीवन में ऐसा बीमारी उत्पन्न नहीं होगी जो जीवन को संकट में डाले।
जो जीवन को खतरे में डाले या जो लाइलाज हो, जिसका इलाज ना हो, ऐसी चीजें ना तो स्वास्थ्य के बारे में दिखाई दे रही है, ना आपके आरोग्य के बारे में दिखाई दे रही है, ना तंदुरुस्ती के बारे में दिखाई दे रही है। तो स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में आप लकी हैं, हंड्रेड परसेंट कोई चिंता वाली बात नहीं रहेगी, अभी भी आगे तक नहीं रहेगी। इस तरफ आप चिंता से रहित हैं, चिंता नहीं करनी पड़ेगी। दूसरी अगर हम रेखा देखें तो ये भी स्पष्ट है, आगे सुंदर दिखाई दे रही है। ये है आपकी जो है धन रेखा, आपकी भाग्य रेखा से संबंध रखती है, ये संपत्ति की रेखा है, धन रेखा है। ये रेखा आपके करियर और धन की रेखा से संबंध रखती है, आगे ये भी बहुत अच्छा है। तो चाहे संपत्ति का मामला हो या धन का मामला हो, इसकी तरफ भी जो चिंता बनी हुई है वो बहुत जल्दी जो है सॉल्व हो जाएगी और धन और संपत्ति के मामले में लकी रहने वाले हैं। तीसरी स्पष्ट रेखा देखें तो यहां से ये इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है। ये थोड़ा सा ये है सुख की रेखा, अंत में दो भागों में एक यव बनाती हुई दिखाई दे रही है। इसमें कहीं ना कहीं जो वास्तविक सुख है, जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है उन सुखों को ये थोड़ा हरने की कोशिश कर रही है, थोड़ा बाधा डालती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में व्यक्ति को अपने स्वास्थ्य, अपने धन और अपने ऐश्वर्य का भोगने का जो सुख है, वास्तविक सुख, उसमें ये अड़चने डालती है। तो इसके लिए क्या करना है आपने, आपके जो आराध्य देव हैं, जिनको आप अपना इष्ट मानते हैं, पूरा समर्पण रखना है, समर्पित हो जाना है। इसके लिए मैं एक शानदार उपाय दूंगा, सभी उपायों का एक निचोड़, ठीक है ना। व्यक्ति जो है भंवर से तर जाता है। तो ये यहां पे दिखाई दे रही है। अब एक चीज मगर बहुत अच्छी है, यहां पे देखेंगे आप तो आपके मणिबंध में तीन लकीरें हैं। तीन लकीरों का मतलब होता है कि व्यक्ति ने पूर्व जन्म में बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं। फिर से सुनिएगा, पूर्व जन्म में आपने बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं, मतलब आपका जो पूर्व जन्म था वो भी मनुष्य योनि का था और उसमें आपने बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं, जिसकी वजह से ये जन्म भी आपका मनुष्य योनि में प्राप्त हुआ है, मानव योनि में प्राप्त हुआ है। और आप पुरुष ही थे और इस योनि में भी आप पुरुष रूप में ही आए हैं और आप इसी वंश में थे, इसी डीएनए में आपका जन्म था और इसी डीएनए में आपने पुनः जन्म लिया है।
इस जन्म में उच्च और श्रेष्ठ कर्म करने पर अंत में कहीं ना कहीं जो है श्री हरि के चरणों में जगह मिलेगी और पुनः आप जन्म लेंगे। जन्म मरण से अभी जो है मोक्ष नहीं है, पुनः जन्म लेंगे और कहीं ना कहीं वो जन्म आपका अपनी ही कुल में होगा, अपनी ही वंश को बढ़ाने के लिए वो जन्म होगा। हाँ, उस जन्म के बाद कहीं ना कहीं वैराग्य युग में, मानी जन्म तो अपनी ही कुल में होगा, लेकिन वैराग्य की ओर आप जाएँगे। तो अभी जो जन्म आपके और दिखाई दे रहे हैं आपके केतु के अनुसार, और ये भी बता रहा है कि उस जन्म के पुण्य और उच्च कर्म की वजह से अच्छी विद्या प्राप्त हुई है, चाहे नॉलेज के रूप में हो, चाहे पढ़ाई के रूप में हो, आपको अच्छी विद्या मिली है, अच्छा धन आप प्राप्त करेंगे और प्राप्त किया है। मन ऐसी स्थिति नहीं देने दी कि कहीं हाथ पसारना पड़ा किसी के आगे, लज्जित होना पड़े, ऐसी स्थिति नहीं है। अच्छा धन है, अच्छी विद्या है और अच्छा जो है इसके कारण सम्मान भी आपको जीवन में मिला है, यश भी दिखाई दे रहा है आपके पूर्व जन्मों के कर्मों के कारण। ये अच्छी चीज है। अब यहाँ पे देखिएगा, मस्तिष्क की रेखा इस तरह से है, बहुत सुंदर है ये रेखा। मानी बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा है, एक विवेकवान व्यक्तित्व आपका है और सकारात्मक सोच हमेशा बनी रहेगी जीवन काल में, इस प्रकार की चीजों को दिखा रहा है। एक रेखा ये है मंगल में, थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल कभी-कभी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो जल्दबाजी में व्यक्ति ऐसे में निर्णय लेता है और थोड़ा वाद विवाद से ऐसे लोगों को दूर रहना चाहिए। वाद विवाद ज़्यादा बढ़ने पे कोर्ट कचहरी का मामला हो बनता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिए। वैसे ये रेखा लकी है, ये आपके पराक्रम को बढ़ाती है, कॉन्फिडेंस लेवल को हाई करती है। यहाँ पे जीवन की रेखा पूरी हथेली को पार कर रही है, ये गजब की है। एक तो आर्थिक रूप से ऐसे व्यक्ति ठीक ठाक रहते हैं, दूसरा जीवन में प्रगति में बहुत ज़्यादा बाधाएँ नहीं आती हैं, तीसरे परिवार के प्रति बड़ा समर्पण की भावना रहती है। यहाँ से एक रेखा इधर जा रही है, जीवन रेखा से मिल गया तो कहाँ क्या होता है, निश्चित तौर पे फॉरेन कंट्री का लाभ ऐसे लोगों को मिलता है। एक रेखा इधर को जा रही है और यहाँ पे एक त्रिभुज बना रहा है। अंत में जीवन के लास्ट में बुढ़ापे काल में व्यक्ति को अचानक धन लाभ भी प्राप्त होता है।
यहाँ पे अगर हम देखें अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है, ये शुक्र का पर्वत है। शुक्राचार्य यही हैं दैत्यों के गुरु, लेकिन भगवान शंकर के ये शिष्य हैं। आपका शुक्र गजब का है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, ठीक है ना, नई फैशन के प्रति, नई कपड़ों के प्रति ये चीज़ दिखाई दे रही है। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ भी बहुत ज़्यादा रुझान बना हुआ है और उसके लिए प्रयासरत भी हैं और ये अच्छा भी दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। शानदार है, चीज़ें अच्छी दे रहा है। वर्टिकल लाइनें भी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। कार्य के प्रति जुझारूपन भी रहेगा, जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं। आने वाले समय में परिवार का सपोर्ट, परिवार का सुख, परिवार की तरफ से कहीं ना कहीं जो है अच्छी खबर आती हुई दिखाई दे रही है। चमक देता हुआ दिखाई दे रहा है, चकाचौंध करता हुआ दिखाई दे रहा है और बृहस्पति के शानदार स्थिति में आने पर ये चकाचौंध भी रहे रखेगा, ग्लैमर देगा आपको पास और तमाम प्रकार के सुखों से जो है ये आनंदित करता हुआ दिखाई दे रहा है। वर्तमान में अभी कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी। किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच भी रहे होंगे, चिंता भी कर रहे होंगे और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी आपकी दृष्टि में वर्तमान में थोड़ा अभाव की स्थिति भी दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर भी सुखों में हल्की कमी करता हुआ शुक्र इस समय दिखाई दे रहा है, लेकिन दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, जरूर करिएगा। ऊपरी हम अगर निम्न मंगल को देखते हैं तो थोड़ा ज़्यादा फूल गया है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा जो है जन्म ले सकता है, थोड़ा सा ध्यान रखें। लेकिन उच्च मंगल ठीक है तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना हुआ है। इन तीनों के बारे में हमने देख लिया है। यहाँ पे ये चीज उठी हुई है, छोटा काम भी करेंगे तो नीम फेम पाने की इच्छा रहेगी। बुध की स्थिति हम देखते हैं, खड़ी रेखाएं यहाँ पे दिखाई दे रहा है। व्यापारिक समझ बहुत अच्छी बनी हुई है, कम्युनिकेशन स्किल्स भी शानदार रहने वाली है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, दो चार भाषाओं की ज्ञाता भी है, ये भी दिखाई दे रहा है। और जीवन के अंत तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा और धीरे धीरे जो है व्यक्तित्व तो और भी निखर कर आता हुआ दिख रहा है। चंद्रमा की स्थिति देखें, अभी थोड़ा ज़्यादा उठा हुआ है तो कभी-कभी मन को गड़बड़ कर रहा है, मानसिक परेशानी देता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन आने वाले समय में मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत रहेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है। शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी आपका धीरे-धीरे अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है और कुछ ही समय बाद देखेंगे तो क्रिएटिविटी बढ़ने वाली है, आप क्रिएटिव बहुत ज़्यादा रहेंगे। चंद्रमा हथेली में बेहतरीन अवस्था की ओर आ रहा है, एक शानदार स्थिति में आ रहा है, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और जीवन में महिलाओं का सहयोग पाने में भी सहूलियत पैदा होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये उंगली देखिए पूरी तरह से मिडिल फिंगर की तरफ झुकी हुई है। धार्मिक भावनाएं बहुत ज़्यादा रहने वाली हैं। ईश्वर में विश्वास बना रहेगा। अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना दिखाई दे रही है। एक दयालुता आपके अंदर हमेशा बनी रहेगी। क्रूरता है, निष्ठुरता है, खड़ूसपन है, ये आपको नहीं छू पाएगा और गुरु महाराज की कृपा भी आपके ऊपर अच्छी बनी हुई है। लेकिन थोड़ा ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में सफलता मिलती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये उंगली सीधी खड़ी है और इसके बराबर दिखाई दे रही है। वर्तमान में धन और यश की भूख दिखाई दे रही है। पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही दिख रहा है। इन दोनों के बीच में गैप दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये थोड़ा नेगेटिव है। जब भी शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब आपके जीवन पर इसका प्रभाव गहरा और लंबा पड़ेगा। ये इसकी तरफ झुक रही है। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में थोड़ी कमी भी बनी रहेगी। कुल मिला के देखें तो हथेली बहुत अच्छी है, लेकिन यहाँ पे कुछ पर्वतों के आ, थोड़ा सा कमज़ोर होने से चीज़ें थोड़ा उलझन में भी हैं और थोड़ा सा जो है कन्फ्यूजन की स्थिति भी दिखाई दे रही है और चीज़ें थोड़ा उलझी हुई भी हैं जो बहुत लेजी तरह से जा रही हैं। लेकिन मैं प्रॉपर तरीके से आपको उपाय दे रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही अच्छा खासा लाभ जीवन में आपको मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।